इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, विपक्षी दलों के गठबंधन का नाम सामने आ गया है। विपक्षी दलों के गठबंधन का नाम PDA होगा, देशभक्त लोकतांत्रिक गठबंधन। शिमला की बैठक में नए नाम पर मुहर लग जाएगी। PDA मतलब patriotic democratic alliance. C P I के प्रेस रिलीज के से सामने आ गया है गठबंधन का ये नाम और बाकायदा शिमला में जो बैठक होगी उसमें आधिकारिक तौर पर इसका ऐलान भी कर दिया जाएगा। तो एन डी ए वर्सेस PDA होगी आगामी दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव की लड़ाई। National Democratic Alliance versus Patriotic Democratic Alliance, विपक्षी दलों के गठबंधन का ये नाम सामने आ गया है। अब ये नाम जनता पर किस तरह का असर छोड़ता है ये देखा जाएगा। सौरभ इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। सौरभ, नया नाम सामने आ गया है गठबंधन का, क्या कुछ डिटेल्स है आपके पास?
जी बिल्कुल, एक दिन पहले जो बिहार की राजधानी पटना में महाबैठक हुई थी उसको लेकर अब धीरे धीरे जो सतह है वह खुलनी शुरू हो चुकी है। अब नया नाम जो है वह भी सामने आ गया है, PDA यानी देशभक्त लोकतांत्रिक गठबंधन। निश्चित तौर पर आप देख रही होंगी कि पिछले कई महीनों से विपक्ष के सारे नेता ये कह रहे हैं, ये ये बड़ा बयान दे रहे हैं कि देश में लोकतंत्र का हनन हो रहा, लोकतंत्र की अगर रक्षा करनी है तो निश्चित रूप से सभी विपक्षी पार्टियों को एक मंच पर आना आना होगा, तभी हम लोकतंत्र की रक्षा कर पाएंगे। और उसी से मिलता जुलता सारे विपक्षी पार्टियों ने फैसला लिया है कि देशभक्त लोकतांत्रिक गठबंधन ये नया नाम होगा यानी PDA. और निश्चित रूप से अगली जो बैठक शिमला में होगी उस बैठक में इस नाम पर मुहर लगेगी। जी
जी सौरभ, कहीं ना कहीं नाम के जरिए ये संदेश देने की कोशिश की जा रही है कि असली देशभक्त तो हम ही हैं, क्योंकि बीजेपी की तरफ से बार बार विपक्ष को घेरा जाता है, कुछ उपनाम दे दिए गए हैं, तंज कसने के कुछ शब्द निर्धारित कर दिए गए हैं। मसलन कभी देशद्रोही कहा जाता है तो कभी टुकड़े टुकड़े गैंग गैंग से इसकी तुलना की जाती है। तो देशभक्त बताने की कोशिश है महागठबंधन की।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से ये कहा जाता है कि अगर आप बीजेपी के साथ नहीं है तो इसका मतलब ये है कि आप देश के साथ नहीं हैं, आप संविधान के साथ नहीं हैं।
हम्म
और इसीलिए बीजेपी के तमाम जो नेता हैं वह विपक्षियों को देश देशद्रोही या टुकड़े टुकड़े गैंग कह रहे हैं। आपको याद होगा कि परसों भी केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने जो बयान दिया था बैठक के बाद, उन्होंने कहा था कि सारे जो टुकड़े टुकड़े गैंग हैं उन्होंने आज बैठकर एक साथ बैठक की है। तो निश्चित रूप से एक जनता के सामने एक मैसेज देने की कोशिश की गई है, बीजेपी के सामने एक मैसेज देने की कोशिश की है कि देशभक्त, और दूसरा जो वर्ड है लोकतांत्रिक, तो निश्चित रूप से जो विपक्ष के नेता लगातार कह रहे हैं कि देश में लोकतंत्र अब नहीं बचा है, संविधान नहीं बचा है, और अगर लोकतंत्र और संविधान को बचाना होगा तो हमको सभी को एक मंच पर आना होगा।
हम्म
तो दूसरा वर्ड इसीलिए लोकतांत्रिक दिया गया है और गठबंधन, यानी देशभक्त लोकतांत्रिक गठबंधन। हालांकि अभी इस नाम पर मोहर नहीं लगी है, लेकिन ऐसी खबर है कि जब शिमला में अगली बैठक होगी यानी दूसरी बैठक होगी।
चलिए, एक तरफ देखिए भारतीय जनता पार्टी विपक्षियों को लगातार कहती है कि राष्ट्र विरोधी हैं और अब विपक्षी दल एक साथ मिलकर के कह रहे हैं कि वही देशभक्त हैं।